KANGNA RANOUT ने कहा है कि ये जो आज़ादी मिली है, मतलब 1947 में जो हमें आज़ादी मिली वो भीख में मिली। उफ, कंगना जी, आप ऐसा जो बोल रही हो, ये बोलने की आज़ादी भी आपको उसी आज़ादी की वजह से मिली है। हम्म? आपको देश इतना प्यार करता है, अवार्ड पे अवार्ड मिल रहा है आपको, लेकिन हरकतें तो आप ऐसी कर रही है कि आपको हॉस्पिटल का ए वार्ड मिलना चाहिए, हॉस्पिटल का ए वार्ड मिलना चाहिए, अवार्ड नहीं। क्या कह रही हैं आप? देश को आज़ादी भीख में मिली है। कई हमारे देश के सच्चे सैनिकों की बलिदान की वजह से मिली है, गांधी जी की वजह से, भगत सिंह जी की वजह से। और तो आप, आप तो फिल्म कर चुकी है मणिकर्णिका, झांसी की रानी कैरेक्टर कर चुकी है, उसके बावजूद आपके मुंह से ऐसे शब्द कौन बुलवाता है आपसे और क्यों बोलती है आप? हम्म? मतलब पहले आप थोड़ा बहुत इधर उधर की राजनीतिक बातें बोलती थी, लोग मज़े लेते थे और आप भी इंजॉय करती थी, ठीक है, समझ में आता है, लेकिन कम से कम देश के रियल सेंटिमेंट को तो आप हर्ट नहीं ना करें। हमारी देश की जो आज़ादी है उसके लिए लोगों ने ये गाने गाए कि अपनी आज़ादी को हम हरगिज़ मिटा सकते नहीं, सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं। सैकड़ों फिल्में बनी, आपको, आपको अगर इतिहास नहीं पता है तो फिल्म, फिल्में देखिए, फिल्म देख कर पता चल जाएगा। मतलब इस आपके सेंटेंस ने मुझे बहुत दुखी कर दिया है। मैं आपका, आपके अभिनय का फ़ैन हूँ, आपके एक्टिंग का फ़ैन हूँ, लेकिन ये, ये मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए, ये ऐसा, ऐसा सब बोल कर आप पता नहीं कौन बुलवा रहा है आपसे और क्यों बुलवा रहा है और काहे के लिए। आपको खुद को तो इतनी अकल होगी ना, अकल है कि नहीं आपके पास, कि सिर्फ शक्ल ही है या नकल ही है? कोई अगर कुछ बोल देता तो उसको आप आके बोल देती है। नहीं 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 रनावत जी, ये बात आपने गलत बोली है, इसको आप वापस लीजिए। <clears throat> हमारी आज़ादी, हमारे देश की आज़ादी हमें जान से प्यारी है, देश हमें जान से प्यारा है, और देश की आज़ादी को आप ऐसे ही ये नहीं कह सकते कि 2014 में हमको आज़ादी मिली है। नहीं, 2014 में जो कुछ भी हुआ है, राजनीतिक उथल पुथल हुआ है और जो भी हुआ है, ठीक है, वो तो एक अपनी जगह पे प्रकृति का नियम है, परिवर्तन संसार का नियम है। आज किसी की सत्ता है, कल किसी की सत्ता है, सबको अपना काम करने का हक है, सबको अपना वोट करने का हक है, सारी पार्टियाँ अपना अपना बेस्ट करने की कोशिश कर रही है और जो भी सत्ता में है वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं उनको कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन आप जिस टाइप जिस टाइप से बोलती है, खासकर इतने बड़े बड़े नेशनल अवार्ड लेने के बाद, पुरस्कार लेने के बाद, आपके मन में ये तिरस्कार, पुरस्कार देश दे रहा है आपको पुरस्कार और देश को दे रही है आप तिरस्कार। नहीं, ये मैं आपको इस चीज़ के लिए पूरे जनता के सामने माफ़ी मांगनी पड़ेगी। इवन फिल्म के जो दर्शक हैं वो भी इस बात को आ, नहीं मानेंगे, क्योंकि हमारा फिल्मी ऑडियंस जो होता है वो फिल्मी है लेकिन साथ में इल्मी भी है, चिल्मी नहीं है। चिल्मी समझ रही ना आप, चिल्मी समझी? तो आप प्लीज़ होश हवास में रह के बात कीजिए, होश हवस में रह के नहीं, होश हवास में रह के बात कीजिए। आप रिस्पेक्टेड है, महिला है, देश की महिला है और महिला समाज को हम सम्मान करते हैं, लेकिन मेरी नज़र में जो समझ में नहीं आता है वो फिर समाज में नहीं आता है। अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा तो फिर आप समाज में नहीं हो। और आप बॉलीवुड के पीछे तो पड़ी हुई है, ऐसे हुए वैसे जो भी है, लेकिन अब आपने खुद के भी पैर पर कुल्हाड़ी मारना शुरू कर दिया। इसी वजह से आपका ट्विटर भी हैक हो गया था। ट्विटर भी हैक मेरे ख्याल से ट्विटर को ट्विटर आपका बंद कर दिया गया था। तो ऐसी हरकतें मत कीजिए। आप बहुत अच्छी आर्टिस्ट है और हमारी आज़ादी को हम सलाम करते हैं। पूरे देश की 135 करोड़ आबादी, उन्हें जान से प्यारी है हमारी आज़ादी। 15 अगस्त 15 अगस्त के लिए आपके मन में जो आग है उसे अस्त कीजिए, उस आग को अस्त कीजिए, कर दीजिए उस आग को अस्त और सलाम कीजिए हमारे ग्रेट दिवस को, जिसका नाम है 15 अगस्त। फिर एक बार कह रहा हूँ, नारी सम्मान है, आपका भी सम्मान है, आपको अवार्ड मिले उसका भी सम्मान है। आप बहुत अच्छी अभिनेत्री हैं, लेकिन अभिनेत्री नहीं है। आपकी आंखों में जो अभी नेत्र में जो आपके जो क्या कह सकते हैं कि बुराई भरी है, वो थोड़ा सा दूर कीजिए। बाकी आपके आगे आने वाले जीवन के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। सुना है आपको मिस्टर राइट मिला है, तो मिस्टर राइट अगर है तो आप भी सिस्टर राइट बनिए। अच्छी और सच्ची बातें कीजिए, गलत फहमी और कन्फ्यूज़न में मत रहिए, वरना लोग आपको पागल कहेंगे, नशेड़ी कहेंगे, जो कि आप शायद नहीं हैं। लेकिन प्लीज़ देश के साथ सम्मान से पेश आइए। आपको सम्मान मिलता है तो देश का भी सम्मान कीजिए। आप ऐसा एक तरफा काम तो नहीं हो सकता कि देश आपको देगा सम्मान और देश का करती रहेंगी आप अपमान। मैं आपका फ़ैन होने के नाते आपसे यही कहूँगा कि स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, लेकिन अस्त व्यस्त मत रहिए, सुधर जाइए। ये निवेदन है। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat. Love you Kangana ji, God bless you. भगवान आपको सद्बुद्धि दे। ईश्वर इसे माफ़ करना, क्योंकि ये नहीं जानती है क्या कर रही है। God bless you.